अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, आप अपने अपने कामों में बिज़ी होंगे और आशा करता हूँ और सब ठीक ठाक होंगे। आज हम अपने टेरिस गार्डन के PORTULACA PLANT के बारे में कुछ टिप्स डिस्कस करेंगे। PORTULACA PLANT समर में ग्रो, PORTULACA PLANT समर में ग्रो कर, कर, करा जाता है। PORTULACA PLANT, PORTULACA PLANT की अलग अलग वैरायटियाँ, PORTULACA PLANT की अलग अलग नेम से अलग अलग स्टेट्स में जाना जाता है। कहीं पर 9 ओ क्लॉक कहा जाता है, कहीं पर MOSE ROSE कहा जाता है, कहीं पर, कहीं पर PORTULACA PLANT कहा जाता है। PORTULACA PLANT succulent family से बिलोंग करता है। PORTULACA PLANT को ज़्यादा खाद की ज़रूरत भी नहीं होती और PORTULACA PLANT को ज़्यादा वाटरिंग की ज़रूरत भी नहीं होती। अब मतलब कुछ तुम लोगों के मन में ये डाउट आया होगा कि PORTULACA PLANT को ज़्यादा वाटरिंग की ज़रूरत क्यों नहीं होती है। PORTULACA PLANT को ज़्यादा वाटरिंग की ज़रूरत इसलिए नहीं होती, PORTULACA PLANT को वाटरिंग की इसलिए ज़रूरत नहीं होती क्योंकि इसके लीव्स होते हैं, इसके अंदर काफ़ी मॉइस्चर पाया जाता है। जैसे आप इसको तोड़ेंगे तो आपके अंदर इसको दिखेगा, इसके अंदर काफ़ी पानी, पानी भरा होता है, इसलिए क्योंकि सकुलेंट फैमिली से बिलोंग करता है ना, इस मारे से ज़्यादा वाटरिंग की ज़रूरत नहीं है इस वाले प्लांट को। और PORTULACA PLANT अलग अलग वैरायटीज़ में पाया जाता है। PORTULACA प्लांट्स में किसी में पिंक फ्लावर आते हैं, किसी में रेड फ्लावर आते हैं, किसी में वाइट फ्लावर आते हैं, किसी में येलो फ्लावर आते हैं। मतलब बहुत सारे बहुत सारे मिलियन, मतलब काफ़ी कलर्स में इस, इसमें फ्लावर्स आते हैं इसमें। और जो PORTULACA PLANT है उसको सॉइल बनाने का तरीका भी काफ़ी आसान है। और जो पोर्टुला इसको सॉइल बनाने का तरीका ऐसा है, 40% आपने सैंड सॉइल और 30% ने नॉर्मल सॉइल और 20% ले खाद, इन सब का मिक्सचर करके आप इसकी सॉइल ईजिली बन जाती है। और PORTULACA PLANT को, जो PORTULACA PLANT है उसे वेल ड्रेन सॉइल पसंद है। PORTULACA PLANT को, PORTULACA PLANT पे इंसेक्ट्स का हमला भी होता है, जैसे एफिड्स वगैरह, इन सब का हमला होता है, तो आप उसके बचाव के लिए नीम ऑयल का स्प्रे आप वीकली वीकली पे करेंगे तो इस पर कीड़े लग-, कीड़े लगने का चांस ही नहीं रहेगा और आपका प्लांट बिल्कुल सही चलेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी आपके प्लांट में। और अगर आप PORTULACA PLANT को ब्राइट सनशाइन में रखेंगे तो आपके उस प्लांट से क्या हो, ब्राइट सनशाइन में क्या होगा, इसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर्स आएंगे। और PORTULACA PLANT को आप शेडी एरिया में रखेंगे उससे क्या होगा, आपको जो प्लांट्स है वो तो बड़ा होगा मगर लेगी लेगी सी इसकी ब्रांचेज हो जाएंगी और लीव्स दूर दूर हो जाएंगी, उससे क्या होगा और फ्लावर बिल्कुल नहीं आएंगे, तो आपका प्लांट बहुत अच्छा सा नहीं लगेगा, बेकार सा लगेगा आपका प्लांट। और प-, और PORTULACA को, PORTULACA PLANT की हम प्रोपोगेशन कैसे कर सकते हैं, इसके हम कटिंग से प्रोपोगेशन करते हैं। जैसे हम इसकी, इसकी थोड़ी सी स्टेम तोड़ी, उसको मिट्टी में लगा दिया तो उससे क्या हो जाएगा, हमारा प्लांट ईजिली ग्रो हो जाएगा। 2-3 दिन में इसकी स्टेम चलने भी शुरू हो जाती है। और आप कहेंगे PORTULACA PLANT के ऊपर मैं से-, इसके ऊपर सेपरेट वीडियो भी बना दूंगा, इस मतलब इसकी कटिंग के ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो आपके लिए बना दूंगा अगर आप कहेंगे तो।
और PORTULACA प्लांट को आप फैब में एक बार खाद दे देंगे तो आप ये पूरे पूरे आपके सीज़न चलेगा अच्छी तरीक़ों से। और पंद्रह दिन में तो हम लिक्विड फर्टिलाइज़र देते ही हैं इस प्लांट्स के अंदर। अब अब लिक्विड फर्टिलाइज़र कैसे बनाएंगे, गोबर खाद लें, उसको पानी में भिगोएँ और वन नाइट के रख दें और दूसरी नाइट में उसको पानी में वन लीटर पानी में मिला के और उसको अपनी क्वांटिटी के हिसाब से मतलब ज़्यादातर प्लांट अब सभी प्लांट्स में दे दीजिए इसको, ठीक है। और पोटू जो PORTULACA प्लांट है, जैसे PORTULACA प्लांट सीजनल भी पाए जाते हैं और परमानेंट भी पाए जाते हैं। जो मेरे पास जितनी सारी वैरायटी हैं सब परमानेंट वैरायटी हैं। जो सीजनल वैरायटी होती है उनके लीव्स काफ़ी, जो उनके फ्लावर्स के लीफ होते हैं काफ़ी वेरिकेटेड होते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं देखने में, बिल्कुल रोज़ जैसे लगते हैं। और मुझे PORTULACA प्लांट काफ़ी पसंद है। और जो हमारा PORTULACA का प्लांट है उसे फैलुआ गमला चाहिए, क्योंकि इसकी जो साइड ब्रांचेस है बहुत सारी निकलती हैं, आपको बंचेस में दिख रही होंगी, ये बहुत सारी निकलती हैं। तो आप इसके लिए खुला गमले, मतलब इसकी डिप ज़्यादा नहीं रखी है, मगर इसकी चौड़ाई, जो चौड़ाई है उसे काफ़ी रखी है, उससे क्या होगा फैलने में से आसानी होएगा, अच्छी तरीके से आपका ग्रो भी होएगा जो आपका प्लांट है PORTULACA का, ठीक है। और अब PORTULACA के लिए आप ये PORTULACA जो प्लांट है वो एट इंच के पॉट्स में आराम से ग्रो हो जाता है। यहाँ तक इतने से आप इतनी सी वो लेंगे नहीं, इतना सा पॉट लेंगे, उसमें भी आपका PORTULACA प्लांट ईजिली ग्रो हो जाएगा। और PORTULACA के प्लांट पे और PORTULACA के प्लांट के सीड भी बनते हैं। जैसे आपका फ्लावर खिल गया, उसके बाद क्या होता है वहीं से एक मतलब उसमें बीज बनने लग जाते हैं और अपना भी गिर जाते हैं और, और वो नेक्स्ट सीज़न में भी उग जाते हैं। कभी कभी मैंने देखा है वही बीज नेक्स्ट सीज़न में भी उग जाते हैं। उन्हें स्टोर करना काफ़ी काफ़ी मुश्किल है, मगर आप कर सकते हैं। अभी तो मेरा कोई देख नहीं रहा जिस पे मतलब अभी फूल ग्रो, जैसा आपको ये पिंक वाला फ्लावर दिख रहा है, कल खिल जाएगा तो इसमें सीड पॉट बनेगा फिर, और इस, इसके हम सीड स्टोर कर लेते हैं, फिर नेक्स्ट सीज़न के इसे ही उगा देते हैं। और जैसे जो PORTULACA आज आजकल हम लोग यहाँ पर बारिश हो रही है दो चार दिन से, बहुत मौसम ख़राब है, तो इसलिए यहाँ पर इसके आपको PORTULACA प्लांट के फ्लावर खिले हुए नहीं दिख रहे इस मारे। और पोर्टुला इस मारे आपको फ्लावर खिले हुए नहीं दिख रहे, और लाइट वगैरह भी नहीं आ रही यहाँ पर, तो इसलिए मैं आपके लिए सुबह सुबह वीडियो बनाने आ गया हूँ, क्योंकि कल देर से वीडियो की अपडेट पहुँची थी इस मारे। और अब यही सब टिप्स है, आपका PORTULACA का प्लांट बहुत अच्छा चलेगा। इसके साथ मैं आप सबसे विदाई लेता हूँ। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्लांट के साथ मिलेंगे। जब तक, जब तक के लिए बाय बाय। और कोई भी क्वेश्चन हो आपको प्लांट से रिलेटेड तो मुझसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए, ज़रूर पूछिए प्लीज़ फ्रेंड। और मेरी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन दूसरों तक पहुंचेगी, दूसरों को भी प्लांट लगाने का अनुभव होगा। इसके साथ ओके, बाय बाय फ्रेंड।